Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से एक काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पे निकल के आ रहा है। फाइनली आपका जो एआई की तरफ से आपका आपके लिए जो वैकेंसी निकाला गया था जूनियर असिस्टेंट, सीनियर असिस्टेंट और जूनियर एग्जीक्यूटिव में, जिसमें आपको कॉमन कैडर का भी पोस्ट था, उसका एग्जाम डेट फाइनली डिक्लेयर आपका हो गया है। और मैंने आप शायद आपको याद होगा जब मैंने वीडियो बनाया था एआई के ऊपर, उसमें मैंने आपको बताया था कि इसका एग्ज़ाम जो है आपका अक्टूबर में आपका एग्ज़ाम हो सकता है। मैंने उसी समय बताया था, तो काफ़ी सारे कैंडिडेट से बोल रहे थे कि इतना जल्दी एग्ज़ाम कैसे होगा। लेकिन ये ये आपका एयरपोर्ट अथॉरिटी का जो आपका एग्जामिनेशन होता है, इसका जो प्रोसेस होता है वो काफ़ी फास्ट होता है। मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर सभी चीज़ें अगर ठीक ठाक रहा तो आपको इस साल के अंत अंत तक या जनवरी फरवरी तक आपकी सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएगा इसका ज्वाइनिंग का। तो ये काफ़ी जल्दी एक जॉब लेने का एक बढ़िया प्रोसेस है, एक बढ़िया आप डिपार्टमेंट है ये, जो कि काफ़ी इसका प्रोसेस जो होता है तो आपका काफ़ी फास्ट होता है। तो आइए मैं देख लेते हैं एग्जाम डेट के बारे में। तो एग्जाम डेट आप देख लीजिए, यहाँ पे जो जूनियर असिस्टेंट ऑफिस का आपका पंद्रह अक्टूबर को एग्जाम है, सीनियर असिस्टेंट अकाउंट का इक्कीस को एग्जाम है, और आपका जो कॉमन कैडर में जिसमें सबसे अधिक कैंडिडेट ने फिल किए होंगे, क्योंकि इसमें एनी ग्रेजुएट वाले अप्लाई किए तो और सीट भी इसमें ठीक ठाक था, तो इसमें आपको चौदह दस से लेकर ये चौदह दस और पंद्रह दस यानी कि दो दिन आपका एग्जाम चलने वाला है। जूनियर एग्जीक्यूटिव फाइनेंस का तेईस को है, जूनियर एग्जीक्यूटिव फायर सर्विस इक्कीस को, इक्कीस को दो का दो पोस्ट के लिए एग्जाम होगा, फायर सर्विस और लॉ के लिए। तो ये कुछ एग्जाम डेट आपका रहने वाला है। तो आप देख लीजिए एग्जाम डेट अब मैंने आपको बता दिया है, और मैंने यहाँ पे नीचे आपको यहाँ पे लिखा है कि अट्ठारह डेज लिफ्ट, यानी कि आज के बाद से आपको अट्ठारह दिन आपको बचा हुआ है। पंद्रह तारीख को आपका एग्ज़ाम है, तो आपको चौदह तक पूरी अपनी तैयारी जो भी है कर लेनी पड़ेगी। अब तैयारी कहाँ से करनी है आपको, अब आपके पास क्या रणनीति होनी चाहिए उसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। क्योंकि देखिए इस समय आपको जो भी मिला, आपने जो भी अब पढ़ाई किया ठीक है, अब ज़्यादा टेंशन लेने से कोई फ़ायदे आपको होने वाले नहीं है, क्योंकि एआई का ये रिकॉर्ड रहा है कि आपको ज़्यादा समय नहीं रहता है, चाहे वो एटीसी का भी इसका एग्ज़ाम हो या फिर और भी एग्जामिनेशन हो, तो इसमें आपको ज़्यादा समय नहीं मिलता। अब मैं आपको डायरेक्ट सिलेबस एक बार मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ। वैसे मैंने एक कंप्लीट वीडियो इस पर मैंने बनाया था आपको कि कैसे आपको तैयारी करना था। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि ये आपका 150 नंबर का ये पूरा आपका ये आपका रहने वाला है, और दो घंटे आपको इसके लिए समय दिया जाएगा। और ये मैं कॉमन कैडर का डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि इसमें सब सबसे अधिक कैंडिडेट इसका फॉर्म भरे हुए हैं। दो घंटे का एग्जाम होगा, 150 प्रश्न आपको सॉल्व करने होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाला है, सीबीटी आपका एग्जाम होगा। इसमें जो 150 में आपके कौन कौन से पार्ट से क्वेश्चन रहेंगे, मतलब सब्जेक्ट से, ये आपका रीजनिंग से 40 क्वेश्चन रहेंगे, आपको 35 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस से रहेंगे, इंग्लिश से 35 क्वेश्चन रहेंगे, क्वांट से यानी कि जो मैथ से आपसे 40 क्वेश्चन रहेंगे। तो ये इस तरह से आपका ये कुछ आपका यहाँ पे बांटा गया है। तो आप देख लीजिए रीजनिंग में 40 और क्वांट में 40, टोटल 80 क्वेश्चन जो है दो सब्जेक्ट से आपके रहने वाले हैं। और जनरल अवेयरनेस से आपके 35 और इंग्लिश से 35, यानी कि 70 क्वेश्चन आपसे इससे रहने वाले हैं। तो आप देख लीजिए क्वांट और रीजनिंग का आपका वेटेज इस यहाँ पर इसमें ज़्यादा है। और मैं बोलूँ तो ये आपका स्कोरिंग भी एक तरह से है, क्योंकि क्वांट और रीजनिंग आप, आप अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो ठीक से आप रीजनिंग में भी रीजनिंग में भी ठीक ठाक स्कोर कर सकते हैं। और आपका इंग्लिश है तो इंग्लिश प्रैक्टिस आप कीजिए। जनरल अवेयरनेस में आपका है कि इसका ब्रॉड सिलेबस है तो इसमें आप जितना भी पढ़ेंगे आपको कम ही लगेगा, फिर भी आप जनरल अवेयरनेस में करंट अफेयर आप देख लीजिएगा, लास्ट वन ईयर का करंट अफेयर आप देख के जाइएगा। और साथ में जो भी लूसेंट वगैरह है उससे आप जो भी जीके वगैरह है वो सब चीज़ें आप देख लीजिएगा, ठीक है ना। और बाकी आप प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस कहाँ से करनी है तो प्रैक्टिस के लिए इसके लिए अगर आपके पास कोई हो प्रैक्टिस सेट तो आप लगा लीजिए, वैसे कम ही अवेलेबल दिख दिख रहे हैं। तो आप S S C C G L का आप लगा सकते हैं, सी जी एल इसके लिए रिलेवेंट है। S S C C G L का प्रैक्टिस सेट आप लगा लीजिए, ठीक है। और बाकी करंट अफेयर वगैरह देख लीजिए। और बाकी जो भी आपके यहाँ पे क्वांट का जो भी, चाहे वो परसेंटेज की बात करूँ या फिर और भी जो सब्जेक्ट हैं, चाहे वो आपके एडवांस में बात करूँ तो उसका फार्मूला वगैरह हो गया, थोड़ा सा ट्रिक्स वगैरह हो गया, कैसे बनता है, तो एक सुपर फास्ट रिवीजन आप जो है कर लीजिए। और बाकी चीज़ें आपके प्रैक्टिस से जब भी नए कोई कॉन्सेप्ट आएगा तो वहाँ से आप उसे कवर कर लीजिए, ठीक है। रीजनिंग में आप प्रैक्टिस सेट लगाइए, जितना अभी समय बचा हुआ है आपको 15 से 18 दिन, उसका आप प्रैक्टिस सेट लगाइए। रीजनिंग में सारे कॉन्सेप्ट आपके प्रैक्टिस सेट से क्लियर हो जाएंगे। तो अब आपको जितना हो सके प्रैक्टिस कीजिए, सीजीएल का प्रीवियस ईयर निकालिए, प्रैक्टिस कीजिए। हर जगह प्रीवियस ईयर आपको अवेलेबल है, नेट्स पर मिल, ने, नेट वगैरह पे मिल जाएगा, गूगल पे आप सर्च कीजिएगा मिल जाएगा, टेलीग्राम पर भी काफ़ी सारे आपको प्रीवियस ईयर मिल जाएंगे। प्रैक्टिस कीजिए। कोई डाउट्स हो इसके रिगार्डिंग तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, अब अपनी जो भी समय बचा है उसको सही से यूटिलाइज़ कीजिए, ठीक है। और, और भी वैकेंसी अभी आया हुआ है, अभी बारह हज़ार के आसपास बिहार में निकाला गया है इंटर स्तरीय, अगर आपको मन है तो उसे भी आप फिल कर सकते हैं, बड़ी वैकेंसी है। और उस पर मैंने कंप्लीट वीडियो भी बना दिया है, एक बार जाके आप चैनल पर विजिट कर लीजिएगा। बाकी एआई का जो भी अपडेट होगा मैं चैनल पर आपको देता रहूँगा। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching.